चाहे पढ़ाई हो, gaming हो या ऑनलाइन स्ट्रीमिंग हो, हेडफोन और माइक की रिक्वायरमेंट सबको पड़ती है। वैसे पढ़ाई थोड़ा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गया, gaming और स्ट्रीमिंग ज्यादा बेटर चीज है। और स्पेसिफिकली स्ट्रीमर्स के लिए लॉन्च किया है HyperX ने streamer starter kit. और वैसे स्टार्टर किट कैसे कह सकते हैं, स्टार्टिंग के लिए तो पीसी लैपटॉप चाहिए ना, वो तो नहीं दे रहे ना ये। तो यहाँ पे हमारे most popular headphone cloud core और मोस्ट पॉपुलर इनका माइक solocast, इन्होंने एक साथ बंडल करके दिए हैं। डब्बा खोल लेते हैं, काफी सारी पुस्तकें निकलते हैं यहाँ से। ये हमारा हेडफोन, ये हेडफोन का डिटैचेबल माइक और ये हमारा सुंदर सा microphone, एक type A to type C cable हमारे microphone के लिए और एक ये एक्सटेंशन केबल हमारे हेडफोन की जो पीसी से कनेक्ट करने वाली होती है। और ये cloud core है, cloud core 7.1 नहीं है जो 7.1 वाला अपलोडेड है अमेजॉन पे, ये उसका एक तरीके से अपडेटेड वर्जन कह लो या एक पैरेलल वर्जन कह सकते हो। ये स्पेशियल साउंड के साथ आता है, S P A T I L वाला स्पेशल साउंड, क्योंकि ये हमारा D T S X certified headphone है और DTSX का आपको एक सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है जो इसके साथ आपको दो साल का फ्री मिलता है। जिसके साथ पेपर वर्क था उसके साथ DTS headphone X का एक यहाँ पे बुकलेट मिलती है जिसके ऊपर हमारा ये एक्टिवेशन कोड है। अब तुम कहोगे कि एक्टिवेशन कोड दिखा दे भैया हम एक्टिवेट कर लेंगे, तुम्हारा भाई पहले रिडीम कर चुका है। टेस्टिंग करनी होती है ना हमारे को, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर कर देता हूँ। 7.1 सराउंड साउंड जो होती है वो एक हार्डवेयर बेस्ड है और DTSX जो होता है वो आपका सॉफ्टवेयर बेस्ड है। तो जो एक्सपीरियंस है DTSX का वो काफी बढ़िया होता है। मैंने एक्सपीरियंस किया है, आपसे भी आगे शेयर करता हूँ। gaming और म्यूजिक एक्सपीरियंस नेक्स्ट लेवल चीज है। तो सबसे पहले हेडफोन पर नजर मार लेते हैं। यहाँ पे हमारा टोटल ब्लैक हेडफोन है, जैसा HyperX का सिग्नेचर साइन होता है, और यहाँ पे HyperX की ब्रांडिंग है और बिल्ड क्वालिटी हमारे को प्लास्टिक की मिलती है और प्लास्टिक की क्वालिटी एक नंबर भाई साहब। और यहाँ पे इन्होंने मेमोरी फॉर्म दिया है, वेरी पोला मेमोरी फॉर्म, और यहाँ पे ऊपर प्रीमियम लेदर यूज किया है और यहाँ पे HyperX की ब्रांडिंग है। और जो हेडरेस्ट कुशन है वो भी भाई बहुत सॉफ्ट है। थोड़ा सा कंफर्ट का दिखावा कर लेते हैं, काफी अच्छा कंफर्ट है, मैं वैसे टेस्ट कर चुका हूं। अब इतनी महंगी आइटम लेंगे तब भी कंफर्ट नहीं देगी तो क्या फायदा। और हाँ, महंगे से ज्यादा है इसका जो प्राइस है इस किट का वो 10,500 टू 11,500 होने वाला है। अप्रोक्सीमेट प्राइस बता रहा हूं आपको, मेरे को नहीं पता, अभी अमेजॉन पे अपडेट नहीं हुआ है मेरे पास, ये मतलब पहले आ गया था और ये वीडियो पहले शूट हो रही है। जब आप वीडियो देख रहे होंगे तब शायद ये प्रोडक्ट लिस्ट हो गया होगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, वहां से चेकआउट कर लेना। यहाँ पे जो हेडफोन वाली वायर है ये भी आपको ब्रेडेड मिलती है, काफी अच्छी क्वालिटी की वायर यूज करी है। और जो हमारी मेन वायर है वो भी यहाँ पे ब्रेडेड मिलती है हमारे को। और ये हमारा मिडिल कंट्रोलर है, यहाँ पे HyperX की ब्रांडिंग है, यहाँ पे आपको एक वॉल्यूम कंट्रोल मिल जाता है और ये टू साइडेड वॉल्यूम कंट्रोल है, आप ऐसे कंट्रोल कर सकते हो पूरा इसको। और यहाँ पे माइक म्यूट अनम्यूट का बटन है। और ये हमारे को 3.5 mm जैक इनपुट में मिलता है। तो जैसे कि मैंने बताया 7.1 सराउंड साउंड नहीं है, 3.5 mm जैक वाला है, स्पेशल तो स्पेशल साउंड, स्पेशल स्पेशल। और हेडफोन का जो ये वाला पार्ट है ये प्रॉपर मेटल बिल्ड में इन्होंने दिया है। और यहाँ पे हमारा माइक इनपुट का पोर्ट है और ये रहा हमारा माइक। माइक की क्वालिटी भाई बहुत जबरदस्त है, फुली फ्लेक्सिबल माइक आपको यहाँ पे मिलता है।
और ये हेडफोन का माइक टेस्ट कैसी लगी माइक की क्वालिटी पता ना कमेंट करके यार कर देते हो ना थोड़ा कमेंट कमेंट तो पता लग जाता है कि कैसी क्वालिटी है, हमें भी फायदा, ब्रांड को भी फायदा, एल्गोरिदम को फायदा, तो कर दो ना।
अब बात कर लेते हैं इस gaming हेडफोन के म्यूजिक एक्सपीरियंस को लेके। इसके अंदर आपको 53 mm का ड्राइवर मिलता है और 53 mm ड्राइवर के हिसाब से भाई जो लाउडनेस है वो तो एक तरफा है, ट्रेबल काफी बढ़िया है, जैसे gaming headphone से हम एक्सपेक्ट करेंगे तो मूवी वगैरह देखनी हो, वेब सीरीज वगैरह देखनी हो तो तो बढ़िया एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। बेस की ज्यादा उम्मीद ना की जाए तो बेहतर रहेगा, क्योंकि बेस जो है इसके अंदर स्मूथ टाइप का बेस है, ऐसा पंची बेस या एकदम बूमबास्टिक वाला बेस नहीं है, एकदम जैसे gaming हेडफोन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं वैसा ही है। फिर बात आती है gaming एक्सपीरियंस को लेके, तो मैंने खेला था वॉरजोन और भाई gaming एक्सपीरियंस का तो लेवल एक तरफा। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से आपको एक डीटीएस साउंड अनबाउंड का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, वहां पे इसका कोड रिडीम करना है और इस सॉफ्टवेयर के अंदर जाके आपको एक्टिवेशन करनी होती है इसकी डीटीएसएक्स की। उसके बाद जो एक्सपीरियंस मिला मेरे को भाई वो तो नेक्स्ट लेवल था, 7.1 सराउंड साउंड फेल कर दिया इसने, क्योंकि पहले इस हेडफोन को मैं नॉर्मली यूज करके देख रहा था gaming करते हुए, फिर उसके बाद जब मैंने ये स्पेशल ऑडियो वाला सीन करा, इसका कोड डाल के और इसके जो सब्सक्रिप्शन को एक्टिव करा, जज्बात और वक्त सब पलट गया भाई साहब। और वैसे भी इतने पैसे खर्च के भी मजा नहीं आएगा तो क्या फायदा इतने पैसे खर्चने का, सही बात नहीं है। तो ये तो हो गई हेडफोन की पूरी बातचीत। अब आ जाते हैं HyperX के हमारे Solocast Mic के ऊपर, और माइक के ऊपर नहीं आएंगे हम, माइक का थोड़ा साइज अलग टाइप का है, माइक के बगल में आएंगे। <laughs> तो कुछ ऐसा microphone इसके अंदर से निकलता है, यहाँ पे HyperX की ब्रांडिंग है और ये इसका नीचे का स्टैंड है, और हम इसको स्टैंड से अलग भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा माइक अलग से निकल जाता है और इस माइक को आप बूम आर्म पे भी लगा सकते हो, बूम आर्म से प्रॉपरली अटैच करके स्ट्रीमिंग माइक की तरह यूज करना हो, या फिर ऐसे टेबल पे रख के podcast माइक की तरह यूज करना हो, या फिर आपको टेबल वाला सेटअप अगर स्ट्रीमिंग का आप करने वाले हो तो ऐसे भी आप कर सकते हो। और इसके स्टैंड में ना दो मूवमेंट मिल जाती है, माइक को ऐसे भी मूव कर सकते हैं हम और ऐसे भी मूव कर सकते हैं। और जैसे कि इसके साथ type A to type C cable आती है तो आपको यहाँ पे ना टाइप सी इनपुट भी मिल जाता है। और जो केबल की क्वालिटी है वो ठीक ठीक है, रबर वाली केबल है। मैं वैसे ब्रेडेड एक्सपेक्ट कर रहा था। और यहाँ पे ऊपर ना microphone का साइन मिल जाता है, और ये बेसिकली कोई डिजाइन नहीं है, ना ही कोई बटन है, ये हमारा टच सेंसर। आप microphone प्लग इन करोगे, आप स्ट्रीमिंग वगैरह कर रहे हो तो आप इसको टच करते हो, इंस्टेंटली म्यूट हो जाएगा, और आप इसको दोबारा से टैप करोगे इंस्टेंटली अनम्यूट हो जाएगा। और म्यूट अनम्यूट पहचानने के लिए ऊपर आपको स्टेटस एलईडी मिलती है यहाँ पे। और बिल्ड क्वालिटी तो बताने भूल गया, माइक की बिल्ड क्वालिटी भाई सॉलिड है एकदम। है तो ये प्लास्टिक बिल्ड, बट इतनी बढ़िया बिल्ड क्वालिटी यूज करी है इन्होंने, लगता है कि हाँ प्रीमियम सेगमेंट का माइक है। और जो इसका स्टैंड है पूरा प्लास्टिक बिल्ड में है, बट जो बेस है इसके अंदर मेटल यूज किया हुआ है, अंदर की तरफ मेटल है बट ऊपर की कवरिंग जो है ये प्लास्टिक में है। और कोई सॉफ्टवेयर का सिस्टम नहीं है, just plug and play microphone है। पीसी में लगाया, पी एस फोर में लगाया, पी एस फाइव में लगाया, एक्सबॉक्स में यूज करा, सबके अंदर ये सपोर्ट कर जाएगा। और हेडफोन सपोर्ट के बारे में नहीं बताया था मैंने आपको, हेडफोन 3.5 एम जैक वाला है, तो फोन से लेके कंसोल से लेके पीसी तक वो भी सारे प्लेटफॉर्म पे सपोर्ट कर जाता है। और ये वाला जो हमारा microphone है ये कार्डियोइड पोलर पैटर्न वाला है। कार्डियोइड पैटर्न के बारे में जिसको नहीं पता उन्हें बता दूं कि ये एक ही डायरेक्शन से रिकॉर्ड करता है, जहां पे फ्रंट में HyperX के नीचे इसमें एरो बना है, इसी डायरेक्शन में रिकॉर्ड करेगा, इससे ऑपोजिट डायरेक्शन में रखते इसकी आवाज चेंज हो जाती है। तो अगर आप gaming कर रहे हो, स्ट्रीमिंग कर रहे हो, podcast कर रहे हो, तो इसकी जो प्लेसमेंट है वो बिल्कुल आपके माउथ के सामने होनी चाहिए। और मैं बता क्या रहा हूं आपको, माइक टेस्ट सुनवाता हूं, उससे आपको पता चलेगा कि कार्डियोइड पोलर पैटर्न रिकॉर्ड कैसे करता है।
तो ये है इसका माइक टेस्ट। अब जो आवाज सुन रहे हो वो HyperX के microphone से रिकॉर्ड हो रही है और मैं इसको 100% लेवल पे रिकॉर्ड कर रहा हूं, जिससे कि आपको पता चल जाए बैकग्राउंड नॉइज वगैरह का या जो भी कैच करता है। और आपकी प्लेसमेंट थोड़ी दूर या पास रहने वाली है तो ऑब्वियसली आप लेवल कम कर लोगे, बट आपको पीसी से करने पड़ेंगे, इसके अंदर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है लेवल कम ज्यादा करने का। और ये फ्रंट फेसिंग है, अभी मैं अगर इसको पीछे की तरफ कर लेता हूँ तो अब ये कुछ ऐसी आवाज रिकॉर्ड करेगा। तो इससे आपको पता चल गया होगा कार्डियोइड पोलर पैटर्न का सीन क्या है कि जिस डायरेक्शन में होता है उस डायरेक्शन में बढ़िया रिकॉर्ड करेगा।
वरना नहीं करेगा।
और बहुत से लोगों का सवाल ये भी होता है कि ये एंड्रॉइड पे सपोर्ट करेगा नहीं करेगा, आईओएस वालों तुम तो, तुम्हारा तो कुछ हो ही नहीं सकता, even I am one of them. तो ये मैंने अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर लिया है और
अब जो आवाज सुन रहे हो माइक से रिकॉर्ड हो रही है, और हमारा जो माइक है वो हमारे स्मार्टफोन से कनेक्टेड है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और देख लो भाई माइक माइक चल रहा है, कोई फर्जी बाजी, कुछ फर्जी बाजी नहीं है। ये देखो hello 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 hello, आवाज चेंज होगी, हेलो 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 हेलो, आवाज सही होगी, आवाज ही आवाज होगी भाई साहब, आवाज ही आवाज।
तो ये हमारे स्मार्टफोन को भी सपोर्ट करता है, बाकी सारे प्लेटफॉर्म्स मैं आपको बता ही चुका हूं। यही था आपका streamer starter kit का review, starter pack, starter kit जो भी थी, है स्टार्टर बिल्कुल एकदम। तो अगर आपको स्ट्रीमिंग शुरू करनी है, आपको कुछ भी gaming वगैरह बढ़िया प्लेटफॉर्म पे लेके जानी है, तो एक अच्छा इक्विपमेंट अगर लेना हो तो HyperX, कुछ आगे सवाल तो उठता ही नहीं ना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, परचेज करना हो परचेज कर लेना। तो बस आप लाइक मार दो वीडियो को, सब्सक्राइब कर दो चैनल को और बेल आइकन पे ऑल कर देना जिसने नहीं करा। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट बढ़िया सी इंटरेस्टिंग सी वीडियो में, और तब तक के लिए बाय। और क्या कर सकते हैं।